इस video को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन पर घंटी मारिए ताकि हर video का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम आता रहे। मेरे चैनल का नाम है onlinevastuastrology. मैं Anil kumar Seth astrology, vastu और न्यूमरोलॉजी एक्सपर्ट। नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. आज हम मीन राशि वालों का 2021 से 2025 तक शनि का जो नक्षत्र का प्रभाव है वो आपके लिए कैसा रहेगा, इसके ऊपर आप चर्चा करने जा रहे हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि की आज हमने video उठाई है और कैलकुलेशन आपकी यूट्यूब के माध्यम से आज आपको हम बताने जा रहे हैं कि शनि का जो प्रभाव है 21 से लेकर 25 तक आपके लिए बुरा पड़ेगा या अच्छा पड़ेगा, कैसा रहेगा, ये आज आप आपको नक्षत्र के हिसाब से बताएंगे। देखिए, मीन राशि पर इस समय जो शनि का मूवमेंट चल रहा है Makar rashi में लाभ भाव में चल रहा है। ये एक आप आपकी राशि के ऊपर एक golden अपॉर्चुनिटी मिली है कि शनि आपका काफ़ी लंबे समय पर आपके लाभ भाव में, आपके 11th house में स्वयं की राशि में चल रहा है उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में, जो 2020 तो ये कवर कर ही जाएगा उत्तराषाढ़ा नक्षत्र। और इसके बाद इसका जो चरण शुरू होगा 23/1/2021 को शनि का, वो होगा sharavan nakshatra। देखिए, sharavan nakshatra से जो ग्राफ चढ़ना शुरू होगा मीन राशि वालों का, वो कैसे होगा? देखिए, शनि का जो मूवमेंट 23 तक रहेगा वो आपके पहली बात तो यह लाभ भाव में ही रहेगा। देखिए, लाभ भाव में जब भी कोई प्लेनेट आता है, और दूसरी बात यह कि अगर कोई ग्रह अपने घर में स्वयं की राशि का हो तो इससे बड़ा बड़ा योग ज्योतिष में हम नहीं मान सकते। और शनि वैसे भी काल पुरुष की कुंडली में जो इसका जो 11वां घर होता है वो शनि का अपना ही माना जाता है, क्योंकि वहाँ कुंभ राशि मानी जाती है। तो एक अगर देखा जाए तो शनि का ये जो शश योग है आपके लिए, ये आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन ये लेके आ रहा है, जो कि 23/1/2021 को जैसे ही sharavan nakshatra में ये प्रवेश करेगा तो आपकी फिफ्थ हाउस की राशि को एक्टिवेट करेगा, क्योंकि sharavan nakshatra का स्वामी ग्रह होता है चंद्रमा। चंद्रमा को ये प्रभावित करेगा। जैसे आपने देखा होगा कि इस साल शनि का टेस्ट था कि उसने सूर्य को प्रभावित किया और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है, पूरी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर जितनी भी कंट्रीज़ की हैं उसको हिलाकर रख दिया। तो इसी तरह शनि जो है ये sharavan nakshatra में आपके फिफ्थ हाउस की राशि को आ, ये रिप्रेजेंट करेगा। फिफ्थ हाउस आपका है आपकी खुद की सोच का। देखिए, आपको यहाँ पर अपनी पॉजिटिव सोच रखनी है। शनि की दृष्टि भी उसी राशि पर कर कृपा पड़ेगी। कई बार शनि कई नेगेटिव विचार कर्क राशि वालों को दे देता है, जहाँ पे भी इसका प्रभाव पड़ता है, क्योंकि आपकी सोच के ऊपर सारी चीज़ निर्भर करती है कि आप अपनी लाइफ को किस एंगल से सोचते हैं। क्योंकि जैसे जैसे आपके कार्मिक ग्रह होते हैं तो शनि का इफेक्ट भी उसी तरह से सोच को क्रिएट करता है।
तो शनि शनि अगर उत्तर sharavan nakshatra में आपकी ये जो कर्क राशि जो बनती है आपकी, ये चंद्रमा की राशि है, यहाँ पर जो बच्चे या जो स्टूडेंट हायर एजुकेशन के लिए जाना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा टाइम है, क्योंकि शनि आपके एजुकेशन को पहली बात तो देख रहा है। दूसरी बात यह है कि जो लोग अपने एजुकेशन डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हैं, नौकरियाँ कर रहे हैं या कोई कोई अच्छी पोस्ट पे जाना चाहता है, मैनेजमेंट की पोस्ट पे अप्लाई करना चाहता है, तो मीन राशि वालों के लिए इससे बड़ा कोई भी जिसको कहते हैं transit जो है Makar rashi में शनि का, इससे बड़ा योग नहीं मिलेगा। और जो लोग एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ कोई अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं उनके लिए भी शनि का श्रवण का जो जो नक्षत्र होगा वो बड़ा इफेक्टिव होगा, क्योंकि आपके फिफ्थ हाउस, आपकी नॉलेज, आपकी क्रिएटिविटी को शनि यहाँ पर बढ़ाने वाला है। आपको दिमाग से आप अपनी आमदनी लिख सकते हैं, कोई बुक्स लिख सकते हैं, कोई पब्लिशर राइटर का काम कर सकते हैं, कंप्यूटर में आप ब्लॉगर बना सकते हैं, यूट्यूब पर video आप अपना चैनल बना सकते हैं। तो मीन राशि वालों के लिए इससे बड़ा योग नहीं मिलेगा। अगर हम 2022 की बात करें तो 18/1/2022 को शनि dhanistha nakshatra मंगल के चरण में प्रवेश करेगा, जो क्योंकि dhanistha nakshatra का स्वामी ग्रह मंगल होता है। देखिए, मंगल की भी जो मीन राशि की मंगल की राशियां आती हैं वो आपकी आती है धन भाव की, दूसरे भाव की राशि आती है और एक आती है नाइन्थ हाउस की राशि आपके धर्म की, भाग्य की राशि। देखिए, दूसरे भाव की राशि को रिप्रेजेंट करेगा dhanistha nakshatra में शनि और आपके भाग्य को रिप्रेजेंट करेगा। दूसरा भाव आपको मालूम ही है, आपकी वाणी का होता है, कुटुंब परिवार का होता है, ससुराल पक्ष का होता है, आपके बैंक बैलेंस का होता है। इसमें शनि बढ़ोतरी करेगा और मंगल की स्थिति यहाँ पर जैसे जैसे गोचर में मूवमेंट करेगी वैसे वैसे आपको बैंक में बैलेंस में बढ़ोतरी होगी और आपका लाभ में बहुत बड़ा योग करेगा शनि। आपके अंदर जल्दी जल्दी लाभ कमाने की इच्छा होगी, क्योंकि देखिए यहाँ पर नाइन्थ हाउस की राशि भी रिप्रेजेंट कर रही है dhanistha nakshatra में, भाग्य में भी बढ़ोतरी करेगा, धर्म के कार्य में आपकी रुचि रहेगी। आप इस समय अगर हनुमान चालीसा का साथ पा, पाठ ऐड कर लेंगे तो निश्चित तौर पर शनि आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन लेके आएगा। आपके पिता से आपको सब सहयोग मिलेगा, पिता से आपको लाभ मिलेगा। ये ये वाली जो चीज़ है ये हमें अभी से ही दिख रही है कि कहाँ कहाँ से आपको प्रॉफिट्स आने वाले हैं। अगर हम शनि की 2023 की बात करें तो 2023 में शनि 17 मार्च 2023 को shatbisha nakshatra में प्रवेश करेगा, जो कि राहु की राशि है। और shatbisha nakshatra में शनि बहुत ताकतवर हो जाता है। शनि अपने पूरी ताकत से साथ काम करता है क्योंकि उसको राहु का बल मिल जाता है। और देखिए, राहु की जो दो राशियां हैं वो आपकी है, आपकी तीसरे भाव की राशि और दूसरी राशि है आपकी चौथे भाव की। देखिए, तीसरे भाव की राशि आपके पराक्रम की राशि है, आपको साहस बल मिलेगा, दोनों भुजाओं में ताकत आएगी।
और आप कोई भी काम अगर कहें करेंगे तो आपके अंदर साहस बहुत बढ़ देगा। दूसरी बात यह है भी कि इस 2023 में आपकी साढ़ सती भी शुरू हो जाएगी साथ ही। हालांकि शनि का वो मूवमेंट कुंभ राशि में अपने घर में ही होगा तो नुकसान वाला पीरियड नहीं होगा, आप निश्चित निश्चिंत रहिए क्योंकि शनि अपने ही घर में यहाँ पे transit करेगा। तो शनि का जो आपका बारहवें भाव में मूवमेंट होगा कुंभ राशि में, आपको मित्रों से सहयोग मिलेगा, विदेश की यात्रा करवाएगा। हो सकता है कि जो लोग विदेश जाना चाहते हैं या वहाँ सेटल होना चाहते हैं तो शनि का जो कुंभ राशि में ये प्रवेश होएगा, आपके मित्र आपको वहाँ स्पॉन्सर कर सकते हैं। कोई रिश्तेदार, आपका ब्रदर बैठा है, कज़न ब्रदर बैठा है, वो आपको वहाँ पे इनवाइट कर सकता है, क्योंकि इसका नक्षत्र होगा shatbisha और तीसरे जो तीसरी राशि है वृषभ राशि, उसको ये जागृत कर देगा। अगर हम दूसरी राशि की बात करते हैं तो दूसरी राशि shatbisha nakshatra की राहु की जो आती है वो मिथुन राशि, जिसको वो प्रभावित करेगा शनि, वो चौथे भाव की राशि है। देखिए चौथे भाव आपकी मदर की, आपकी प्रॉपर्टी की, आपकी वाहन की है, पीस ऑफ माइंड की है। यहाँ पर शनि आपको टारगेट करेगा, इसको इसको प्रभावित करेगा। शनि बैठा होगा 12th house में, प्रॉपर्टियों में इन्वेस्टमेंट कराएगा, कोई भूमि में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे। मदर के साथ आपका ट्यूनिंग अच्छी रहेगी, मदर से दूर रहने से आपका संबंध और अच्छा नज़दीक आ जाएगा। कोई गाड़ी बड़ी लेने का योग बनेगा। आप कोई एग्रीकल्चर लैंड या फार्मिंग करना चाहते हैं उस पर, उस उसके ऊपर भी शनि का बहुत ज़्यादा प्रभाव रहेगा, इसको भी रिप्रेजेंट करेगा शनि मिथुन राशि को भी उस समय। अब देखिए 2024 की अगर बात करें, 2024 में शनि पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र गुरु के नक्षत्र में प्रवेश करेगा और डेट होगी उसकी 7 अप्रैल 2024 को। 7 अप्रैल 2024 को कुंभ राशि में गुरु के नक्षत्र में जैसे प्रवेश करेगा तो मीन राशि वालों का स्वयं की राशि एक्टिवेट हो जाएगी और दूसरी राशि होती है आपकी 10th house की व्यापार की राशि। शनि बैठा कहाँ है? फॉरेन में बैठा है। व्यापार कहाँ से आएगा? फॉरेन से आएगा। यात्रा कहाँ कराएगा? आपकी दूसरे शहर की आएगी। आप एक स्थान से दूसरे स्थान में मूवमेंट कर जाओगे, आपकी ट्रांसफ़र का योग आएगा इस समय। और दूसरी बात यह है कि आपकी मान प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी। हो सकता है ट्रांसफ़र के साथ आपको जो मान पद में बढ़ोतरी, प्रमोशंस भी साथ में हो सकती है। जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ है मीन राशि वाले, उनके लिए शनि जो कुंभ राशि में जब होगा गुरु के नक्षत्र में, उनके प्रमोशन की आपको काफ़ी अच्छी संभावना इस समय उत्पन्न करेगा। 10th house को रिप्रेजेंट करेगा। 10th house आपकी मान प्रतिष्ठा का होता है, 12th house में बैठा है। आप अपने व्यापार में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इस समय। व्यापार जो कर रहे हैं मीन राशि वाले, और जो लोग विदेश में ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं उनके लिए तो सोने पे सुहागा होगा, क्योंकि शनि जो आपका पेशेंस का टेस्ट कर रहा था उस टेस्ट को ये पूरा कर देगा, उसको एग्जीक्यूट करेगा, आपके प्रॉफिट में जनरेट करेगा। विदेश से आमदनी आपकी डबल हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अगर हम 2025 की बात करें तो शनि 30/4/2025 को उत्तरा भाद्रा पर नक्षत्र जो शनि का स्वयं का होता है उसमें प्रवेश करेगा। अब देखिए शनि की दो राशियां यहाँ रिप्रेजेंट करेगी, आपकी लाभ भाव की राशि और आपकी ट्वेल्थ हाउस की राशि। शनि वहीं पे बैठा होगा तो ट्वेल्थ हाउस की राशि में आपका एक्सपेंस यहाँ पर बढ़ेगा और जो लाभ भाव की राशि है उसको आपको विदेश से लाभ क्रिएट करेगा। और दूसरी बात यह है कि आप हो सकता है कि कोई ना कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि शनि का कुंभ राशि में होगा, शनि अपने नक्षत्र में होगा। शनि की एक आदत है कि जब अपने नक्षत्र में स्वयं के आता है तो रियल स्टेट इंडस्ट्रीज़ में और भूमि में, कंस्ट्रक्शंस में ये शनि का बहुत बड़ा एक इन्वेस्टमेंट होता है। जो लोग एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जो लोग बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं मीन राशि वाले, अगर ले लेके आना चाहते हैं इंडिया में तो 2025 में बहुत बड़े उनको बड़े प्रोजेक्ट मिलेंगे, उनके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा, उनके जॉइंट वेंचर से दूसरी कंट्रियों के साथ आपके हैंडशेक होंगे और आप वहाँ से एफडीआई लेके अपना कोई नया प्रोजेक्ट यहाँ पर लगा सकते हैं। शनि आप, आपको माइन से, केमिकल इंडस्ट्री से, लेदर इंडस्ट्री से और शनि के जो भी और कार तत्व की चीज़ें होती हैं उससे बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। तो ये मीन राशि वालों का जो नक्षत्र के हिसाब से जो टेस्ट है आज हमने आपको पहले से डिफाइन कर दिया। अब आप देखते रहिए, चलते जाइए एक एक साल करके, तो आपको आगे भी चीज़ें नई नई मिलती जाएंगी। तो इससे साथ ही हम आपसे आज्ञा लेते हैं। नमस्कार।